Hello friends, welcome back to the channel. जो पिछले वीडियोस में जो मैं डिफरेंट टॉपिक्स के बारे में डिस्कशन करते हुए आ रहा था, कुछ शॉर्ट्स आपने देखे, उन शॉर्ट्स में एक वीडियो शॉर्ट वीडियो था the concept of equivalent resistance. अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप आई बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ पर भी आपको उस शॉर्ट वीडियो की लिंक मिल जाएगी। तो जब वो शॉर्ट वीडियो का एक डिस्कशन था, उसमें अगर आप देखोगे तो ये बताया गया है कि जो Equivalent Resistance है इसके लिए हमेशा एक तो दो पॉइंट चाहिए, यानी Equivalent Resistance हमेशा दो पॉइंट्स के बीच में कैलकुलेट करते हैं, यानी दो टर्मिनल होते हैं जिनको दो पॉइंट कह लो, दो नोड कह लीजिए, उनके बीच में कैलकुलेट करते हैं। और दूसरी चीज, जो Equivalent Resistance है ये इस पर डिपेंड करता है कि वो दो पॉइंट कौन-कौन से होंगे। और ये जो कॉन्सेप्ट है कैलकुलेशन ऑफ Equivalent Resistance, इसकी सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती है जब अभी आप आगे थेवेनिन्स थ्योरम पढ़ते हो उसमें, तो थेवेनिन्स एंड नॉर्टन्स थ्योरम में, तो जब हम आगे पढ़ेंगे उससे पहले ही हम यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट ऑफ Equivalent Resistance है इसके बारे में समझ लेते हैं कि हम इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं और ये किस तरीके से दो पॉइंट्स पर डिपेंड करता है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि जब तक आप बेल आइकन प्रेस नहीं करेंगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। यहाँ देखिए कि find the equivalent resistance of the circuit in figure, कौन कौन से के बीच में, अब यहाँ पर बताया कि A and B, C and D, E and F, A and F and A and C. अब सबसे पहले हम देखते हैं इस फर्स्ट पार्ट को, यानी फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट क्या है, ए एंड बी के बीच में Equivalent Resistance क्या होगा। तो जब ए एंड बी के बीच में Equivalent Resistance हमें फाइंड करना है, और यहाँ पर दिया है कि ये number represents the resistance in ohm, यानी ये टू ओम है, ये फोर ओम है, ये टू ओम है, ये सिक्स ओम है और ये वन ओम है। तो मैं इस सर्किट को रीड्रॉ करता हूं इस तरीके से, ये हो गया टू ओम, ये हो गया फोर ओम और ये हो गया टू ओम, ये हो गया सिक्स ओम, और इसको आगे हमने ये हो गया आपका वन ओम। अब जो टर्मिनल थे ए एंड बी, वो टर्मिनल थे ये, ये हो गया ए एंड बी, ये आपका टर्मिनल हो गया सी, ये टर्मिनल है डी और ये है ई और ये है एफ। तो ये टू ओम है, ये फोर ओम है, ये सिक्स ओम है, ये टू ओम है और ये वन ओम है। तो जब भी हम इस तरीके के सर्किट को सिंपल करते हैं यानी Equivalent Resistance कैलकुलेट करते हैं, तो आप हमेशा एक चीज ये ध्यान रखिए कि जिन दो टर्मिनल के बीच या हम जिन दो टर्मिनल के अक्रॉस Equivalent Resistance कैलकुलेट कर रहे हैं, तो इसके दूर से हम सिंपल करना शुरू करेंगे उस सर्किट को। दूर से कैसे शुरू करेंगे कि अगर ए एंड बी यहाँ है तो हम इसका जो फार एंड है वो कौन सा होगा, ई एंड एफ टर्मिनल। तो यहाँ से हम राइट टू लेफ्ट इसको सॉल्व करते शुरू हुए जाएँगे। और सिंपल कैसे करेंगे, सीरीज या Parallel कॉम्बिनेशन से, के सीरीज होंगे या फिर Parallel होंगे। तो अब यहाँ पर मैं आपको याद दिला दूँ कि concept of series and concept of parallel, इसके बारे में भी अगर आपको जानना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और आप ये आई बटन पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं concept of series and concept of parallel. तो अब यहाँ पर देखें हम चार ओम और दो ओम, तो इनमें देखिए कि ये चार ओम और दो ओम, इन दोनों में जो करंट चार ओम के थ्रू फ्लो होगा वही दो ओम के थ्रू फ्लो होगा, यानी ये जो चार ओम और ये दो ओम है ये कैसे कनेक्टेड है सीरीज में। तो ये जो सर्किट है फर्दर कैसे सिंप्लीफाई हो जाएगा, ये टू ओम हो जाएगा, ये सिक्स ओम है और जो चार एंड दो थे ये दोनों बन जाएँगे सिक्स ओम। तो ये सिक्स ओम हो गया, ये सिक्स ओम हो गया, ये टू ओम है और ये टर्मिनल आपके, ये टू ओम के बाद ये हो गया आपका वन ओम, ये वन ओम है, ये टर्मिनल ए है, ये टर्मिनल बी है और ये टर्मिनल सी है। और ये जो ई टर्मिनल था ये सी और ई के बाद जो है ना चार ओम और ये दो ओम ये कंबाइंड होके ये एफ टर्मिनल यहाँ पर रह गया, यानी ये ई टर्मिनल क्या हो गया, खत्म हो गया, क्योंकि चार और दो को हमने क्या कर दिया, कंबाइंड करके छह बना दिया। अब जब ये सिक्स ओम है, ये सिक्स ओम है, ये दोनों में अब आप देखिए कि इनकी कंडीशन क्या है। इनकी कंडीशन जब Parallel की कंडीशन क्या है कि दोनों टर्मिनल्स, दो एलिमेंट Parallel में तब होंगे जब उनके दोनों टर्मिनल क्या हो, आपस में हैंडशेक कर रहे हो। तो देखें कि ये जो सिक्स ओम है, ये इस सिक्स ओम का दोनों टर्मिनल, चाहे ये वाला टर्मिनल और ये टर्मिनल, ऐसे ही इस सिक्स ओम के एक ये टर्मिनल और एक ये टर्मिनल, ये दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, हैंडशेक, पहली कंडीशन, यानी ये Parallel कनेक्शन की पहली कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है।
इसके बाद दूसरी कंडीशन क्या होनी चाहिए कि दोनों के अक्रॉस वोल्टेज सेम होना चाहिए। तो आप देखें कि ये जो सिक्स ओम है और ये सिक्स ओम है, तो इन दोनों के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो क्या रहेगा, सेम। तो यानी ये सिक्स ओम और ये सिक्स ओम कैसे हैं, Parallel में। और जब Parallel को आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये सिक्स और सिक्स ये Parallel का कॉम्बिनेशन बना के बना देंगे ये थ्री ओम। तो ये जो circuit है फर्दर सिंप्लीफाई हो जाएगा इस तरीके से, ये टू ओम और ये सिक्स और सिक्स का Parallel जो बन जाएगा ये हो जाएगा थ्री, थ्री ओम और ये वन ओम। ये आपके टर्मिनल कौन से थे, ए एंड बी। ये सिक्स और सिक्स का Parallel थ्री हो गया, ये टू है और ये वन है। तो ये अब थ्री और टू कैसे हो जाएंगे, ये series में और ये Parallel में है वन के। तो जो अब मैं यहां पर सिंप्लीफाई करूं तो ये आर ए बी जो है this will be equal to ये जो Resistance है वन, ये किसके Parallel में, थ्री और टू के जो इनका Series का कॉम्बिनेशन है इन दोनों के Parallel में। तो थ्री और टू क्या हो जाएगा फाइव, तो R A B will be basically five by six. Product by sum होता है ना, तो थ्री थ्री प्लस टू यानी five into one upon five plus one, तो आर ए बी की वैल्यू हो जाएगी फाइव अपॉन सिक्स ओम। तो हमने एक वैल्यू यहां पर निकाल ली ए एंड बी के बीच का Resistance. अब मान लीजिए मुझे इसको थोड़ा सा चेंज करना है, चेंज करना है क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया है सी एंड डी के बीच का Resistance कितना होगा, Equivalent Resistance. तो ये जो circuit है इस circuit को मैं कॉपी करता हूं दोबारा से और यहां पर हम सॉल्व करेंगे कि आर सी और डी के बीच का Resistance कितना होगा। तो जब आर सी और डी निकालना है हमें तो आप आर सी एंड डी, मैंने इस circuit को दोबारा से यहाँ पेस्ट कर लिया। तो अब सी एंड डी के लिए तो अब हम फिर से इस circuit को रीड्रॉ करें तो ये देखेंगे ये टू ओम है, ये वन ओम है, ये इस तरीके से कनेक्टेड है। ये हमारा सी टर्मिनल था, ये सिक्स ओम है, ये फोर ओम है और ये टू ओम है। तो ये टर्मिनल है हमारा सी और ये टर्मिनल है डी।
ये टर्मिनल है ए, ये टर्मिनल है बी और ये टर्मिनल है ई, ये टर्मिनल है एफ। तो अब सी और डी के बीच में निकालना है, यानी हमें बेसिकली एक टर्मिनल हमारा ये है और दूसरा टर्मिनल ये है, इन दोनों के बीच का Resistance कैलकुलेट करना है। ये वैल्यू है सिक्स ओम, ये है टू ओम, ये वन ओम, ये फोर ओम और ये टू ओम। अब देखो, मैंने फिर से आपको दोबारा से बता रहा हूं कि जब भी हम Resistance कैलकुलेट करते हैं तो जिन दो टर्मिनल के अक्रॉस Resistance कैलकुलेट कर रहे हैं उसके फार एंड से हम सिंप्लीफाई करना शुरू करते हैं। तो फार एंड यहाँ पर अगर हम देखें तो इसके दोनों तरफ है, यानी दोनों तरफ कौन सा है, एक तो ये वाले साइड भी है और एक दूसरा ये वाला साइड भी है। तो जब मैं इस साइड को सॉल्व करूं, यहां देखूं तो ये दो और टू ओम और ये वन ओम, ये दोनों कैसे हैं, series में है। ये फोर ओम एंड टू ओम, ये दोनों भी कैसे हैं, series में है। तो अब ये जो circuit बनेगा ये कुछ इस तरीके से बनेगा। ये हमारा सी एंड डी टर्मिनल है, ये अनचेंज्ड रहेगा क्योंकि ये तो सिक्स ओम एज इट इज है। ये इसके जो Parallel ब्रांच है, राइट साइड में जो Parallel है वो, और ये इसके लेफ्ट साइड में जो Parallel है वो, और ये टर्मिनल जो हमारा सी एंड डी रहेंगे, ये डी टर्मिनल है और ये सी टर्मिनल है। जो राइट साइड के ब्रांच है ये भी कितनी हो गई सिक्स ओम, और ये कितनी हो जाएगी टू एंड वन, यानी ये थ्री ओम। अब और सिंप्लीफाई करेंगे जब हम इसको, तो ये circuit हमारा फर्दर सिंप्लीफाई किस तरीके से होगा। अब देखिए, ये ध्यान रखना है कि जिस ब्रांच के या जिन दो टर्मिनल के अक्रॉस हमें Resistance कैलकुलेट करना है, तो सिंप्लीफाई करते टाइम ये जो Resistance है इस Resistance को हम बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे जब तक कि हम सिंप्लीफाई करते करते इस ब्रांच तक नहीं पहुंच जाते तब तक। तो अभी भी क्या है, अगर मैं इस इन दोनों पॉइंट के रिस्पेक्ट में देखूं तो ये जो थ्री ओम और ये सिक्स ओम, ये दोनों कैसे हैं, Parallel है। तो जब ये दोनों Parallel Resistance होंगे तो ये फर्दर कैसे सिंप्लीफाई होगा, ये हमारा सिक्स ओम तो ऐसे ही रह जाएगा एज इट इज, जो सी एंड डी टर्मिनल है, और ये सिक्स ओम और ये थ्री ओम कैसे हैं Parallel, तो इनका जो इक्विवेलेंट बनेगा प्रोडक्ट बाय सम, यानी एटीन बाई नाइन, यानी ये हो जाएगा टू ओम। तो ये जो Parallel है ये Parallel हो जाएगा टू ओम, ये टर्मिनल हमारा सी रहेगा, ये टर्मिनल डी रहेगा, ये सिक्स ओम है और ये टू ओम है। अब मैं फिर से ये सी और डी के टर्मिनल के अक्रॉस Equivalent Resistance देखूं तो ये जो सिक्स ओम है और ये जो टू ओम है ये Parallel में कनेक्टेड हैं, तो यहां से मैं लिख पाऊंगा कि जो आर ए सी है this will be equal to again product by sum, यानी ट्वेल्व बाई eight, six into two upon six plus two, यानी this will be equal to one point five ohm. तो आप ये देखो कि सर्किट सेम था, अगर हमने टर्मिनल्स चेंज कर दिए आर ए बी, जब मैं इस पॉइंट और इस पॉइंट के अक्रॉस रेजिस्टेंस निकाल रहा था तो ये फाइव बाई सिक्स ओम था। जब मैंने टर्मिनल्स चेंज कर दिए सी और डी, तो अब मेरा रेजिस्टेंस 1.5 ओम आ रहा है। तो इससे ये प्रूव हो रहा है कि जो Equivalent Resistance को कैलकुलेट करने के लिए आपको एक तो दो टर्मिनल चाहिए, और वो टर्मिनल हैं कौन से, ये, ये डिसाइड करेंगे कि Equivalent Resistance की वैल्यू क्या होगी। तो उम्मीद है कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब इनके बाद जो अगले जो दो पार्ट हैं, ई एंड एफ के बीच का equivalent resistance, A and F के बीच का और ए एंड सी के बीच का, इनका Equivalent Resistance क्या होगा ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। और अगर आपसे ये वैल्यूज नहीं कैलकुलेट हो रही तब भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि ये वैल्यूज आप ये Equivalent Resistance आप फाइंड नहीं कर पा रहे हो, तो इसी वीडियो का नेक्स्ट पार्ट बना के मैं वो सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करा दूँगा। तो, अ, उम्मीद है कि आपको ये Equivalent Resistance का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। ये आगे थेवेनिन्स और नॉर्टन्स थ्योरम सॉल्व करते टाइम आपको बहुत ज्यादा यूज होगा, तो आप इसको याद रखिए और इसी तरीके के और वीडियोस के लिए आप चैनल से जुड़े रहिए। आगे आप ज-, जुड़े रहेंगे तो आपको इस तरीके के बहुत सारे सॉल्व प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कशन होगा इस चैनल पर, तो आपका डेफिनेटली फायदा होने वाला है। तो इसलिए आप इनसे, इनसे, इनसे जुड़ना आपके लिए फायदेमंद होगा। आपको चैनल का ये वीडियो कैसा लगा और भी वीडियोस कैसे लगे इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.